तो फ्रेंड, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि भाई हमारे एलईडी बल्ब के अंदर जो इस टाइप के अलग-अलग तरह के एलईडी पैनल यूज होते हैं, इन पैनल के अंदर ये जो हमारी छोटी-छोटी SMD लगी होती है, ये SMD कितने वोल्ट और कितने वाट की होती है, ये हम कैसे पता लगा सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड इस SMD के वोल्ट और वाट को हम दो तरीके से पता लगा सकते हैं। यहाँ पे पहला तरीका तो ये है फ्रेंड कि अगर आपके पास इस टाइप का सुपर LED tester है तो इसकी मदद से हम एक एक SMD को टेस्ट करके ये पता लगा सकते हैं कि हमारी एक SMD कितने वोल्टेज की है या फिर कितने वाट की है। और यहाँ पे हम पूरे पैनल को भी एक साथ जला के ये पता लगा सकते हैं कि ये पैनल कितने वोल्टेज पे काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। ये सारी जानकारी हमें इस सुपर LED tester की मदद से बड़े आराम से पता चल जाती है। और दूसरा तरीका यह है फ्रेंड कि हम इस पैनल को देख के ही पता लगा सकते हैं कि भाई ये जो हमारी एक SMD है ये कितने वोल्टेज की है या फिर कितने वाट की है। तो यहाँ पे मैं आपको दोनों तरीका बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी मदद से आपको चेक करना बताएंगे कि किस तरीके से हम एलईडी को टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा सुपर LED tester है ये मार्केट में 700 से लेके 800 तक के बीच में मिल जाता है। और अगर आपको मार्केट में ये नहीं मिल रहा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका परचेजिंग लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप इसे बाय कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको सप्लाई जोड़ रहा हूँ, इस तरीके से मैंने इसको जोड़ दिया है। अब यहाँ पे देखिए इसके ऊपर हमारा ऑन ऑफ बटन है, तो यहाँ पे देखिए हम इसको ऑन करेंगे। ये देखिए मैंने ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए जब तक कि इसके अंदर 300 वोल्टेज ना आए तब तक हम इसको यूज नहीं कर सकते, तो हमें एक दो सेकंड वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे टोटल 300 वोल्टेज दिखा रहा है। अब इसे हम यूज कर सकते हैं। तो इस सुपर LED tester की मदद से हम 300 वोल्टेज तक की सभी एलईडी को टेस्ट कर सकते हैं। जब आप एक SMD को टेस्ट करो या फिर पूरे एलईडी पैनल को टेस्ट करो, इसकी मदद से बड़े आराम से काम हो जाता है। और इस टेस्टर का यूज ज़्यादातर जो एलईडी टीवी वगैरह रिपेयर करते हैं वो इसको यूज करते हैं एलईडी पैनल की बैकलाइट को टेस्ट करने के लिए। बाकी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से भी इसे यूज कर सकते हो, जैसे कि मैं करता हूँ, कभी-कभी मुझे भी ज़रूरत पड़ती है इसकी। अब चलिए इसको यूज करना सीख लेते हैं। तो इसको एक बार मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैंने इसे सेट कर लिया है ताकि सारी चीज़ें आपको साफ-साफ दिखाई भी दे। अब इस टेस्टर के साथ में देखिए फ्रेंड, जैसे हमारे मल्टीमीटर के साथ में प्रोब मिलती है, सेम उसी तरीके से इसके अंदर भी वही प्रोब मिलती है जो कि यहाँ से हमारी जुड़ी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हमें प्लस माइनस देख के ही इसको चेक करना होता है। तो यहाँ पे जैसे कि मेरे पास ये एक डोब लाइट पैनल है, ठीक है। अब हमें ये पता करना है कि भाई ये जो इसके अंदर एक SMD लगी है ये कितने वोल्टेज की है। तो यहाँ पे देखिए हम कैसे पता करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से देखिए हम प्रोब को लगाएंगे। देखिए यहाँ पे हम इस तरीके से प्रोब को लगाएंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारी एक एलईडी बिल्कुल बढ़िया तरीके से जल रही है। और यहाँ पे आप इसके वोल्ट भी देख सकते हो फ्रेंड कि ये SMD हमारे कितने वोल्ट ले रही है वो आप डिस्प्ले में देख सकते हो। ये जो एलईडी है ये हमारी तीन वोल्टेज की है। तो इस तरीके से आप सभी SMD को टेस्ट कर सकते हो और पता भी लगा सकते हो कि SMD खराब है या सही है, और साथ के साथ हमें इससे वोल्ट भी पता चल जाते हैं। तो इस तरीके से देखिए ये SMD भी हमारी तीन वोल्टेज की है, ये SMD भी हमारी तीन वोल्टेज की है। तो इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं और इस टेस्टिंग डिवाइस के द्वारा हम पूरे पैनल के भी वोल्ट को पता लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ये पैनल तो काम करेगा नहीं क्योंकि ये पूरा पैनल हमारा ख़राब है, इसकी SMD ख़राब है, तो ये पूरा पैनल एक साथ नहीं जलेगा। तो यहाँ पे मैं सही पैनल आपको चेक कराता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरे पास नया पैनल है। तो यहाँ पे मैं इसके वोल्ट आपको चेक कराता हूँ। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको रखेंगे। तो यहाँ पे लाइट नहीं जली तो हम प्रोब को यहाँ पे बदलेंगे। इस तरीके से हम प्रोब को बदलेंगे। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे पूरा पैनल हमारा एक साथ जल रहा है फुल रोशनी के साथ में। अभी एक दो सेकंड बाद इसकी रोशनी थोड़ी सी और हमारी बढ़ेगी। तो ये देखिए इसकी रोशनी थोड़ी सी और बढ़ गई है। और अब आप टेस्टर डिवाइस की डिस्प्ले पे देख सकते हो फ्रेंड कि ये जो हमारी डोब लाइट है ये टोटल एक सौ चौरानवे वोल्ट ले रही है, ठीक है। यानी इस पैनल के अंदर जितनी भी SMD लगी हुई है ये टोटल मिलके एक सौ चौरानवे वोल्टेज पे काम कर रही हैं। तो इस तरीके से आप पूरे एलईडी के पैनल के भी वोल्ट पता कर सकते हो और एक SMD के वोल्ट का भी पता कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। इसी तरीके से देखिए हमारे पास एक पैनल ये है, ठीक है, जो कि हमारे ओरिजिनल वाले बल्ब के अंदर लगता है। चलिए इसकी भी वोल्टेज हम चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से लगा रहा हूँ, तो यहाँ पे ये लाइट नहीं जली। अब हम प्रोब को चेंज कर लेंगे इस तरीके से और इस तरीके से हम लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इस एलईडी के अंदर शायद प्रॉब्लम है इसलिए ये काम नहीं कर रही। तो इसको हम देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये SMD हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। और स्क्रीन पे आप इसके वोल्टेज भी देख सकते हो फ्रेंड कि ये SMD 9.0 Volt ले रही है, यानी इस पैनल की एक SMD हमारी यहाँ पे ये 9 वोल्टेज की है। तो इस तरीके से आपने देखा फ्रेंड कि इसके अंदर भी हमारी छोटी सी SMD लगी है और इस डोब लाइट के अंदर भी हमारी छोटी सी SMD लगी है, लेकिन ये SMD हमारी तीन वोल्टेज की है और ये SMD हमारी नाइन वोल्टेज की है। इसी तरीके से फ्रेंड आपको SMD के साइज पे नहीं जाना क्योंकि सभी SMD हमारी अलग-अलग वोल्टेज की होती है, जो कि हम इस तरीके से पता लगा सकते हैं। चलिए एक पैनल और ले लेता हूँ, ये वाला हम पैनल ले लेते हैं। ये हमारा पचास वाट का जो बल्ब होता है उसका पैनल है। चलिए इसकी भी वोल्टेज चेक कर लेते हैं, इसकी SMD कितने वोल्टेज की है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम टेस्ट करेंगे तो यहाँ पे लाइट नहीं जली। अब इस तरीके से प्रोब को पलटेंगे तो इस तरीके से देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये SMD हमारी जल रही है और ये SMD भी हमारी 9 वोल्टेज की है। आप स्क्रीन पे देख सकते हो फ्रेंड कि 9.0 वोल्ट शो कर रहा है। तो इस तरीके से इस पैनल के अंदर भी सारी SMD हमारी 9 वोल्टेज की लगी हुई है। इसी तरीके से फ्रेंड ये देखिए हमारे पास एक पैनल और है, इसकी वोल्ट चेक करते हैं। तो यहाँ पे इसको हम इस तरीके से लगाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये काम नहीं कर रहा, तो हम प्रोब को इस तरीके से अब पलटेंगे। ये देखिए मैंने प्रोब को पलट लिया। तो ये SMD मुझे लग रहा है ख़राब है। चलिए दूसरे SMD को टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये SMD भी हमारी नहीं जल रही, प्रोब को हम बदलेंगे। तो मुझे लग रहा है कि फ्रेंड इस पैनल की सारी SMD ख़राब हो गई हैं, इसलिए यहाँ पे एक भी SMD काम नहीं कर रही। चलिए हम दूसरे SMD को ले लेते हैं, इसको रखते हैं साइड में। तो ये देखिए फ्रेंड मेरे पास ये जो 10 LED वाली डोब लाइट है जिसकी रोशनी थोड़ी सी तेज होती है, चलिए इसको हम चेक करते हैं। तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये SMD बिल्कुल बढ़िया तरीके से जल रही है। अभी हम एक दो सेकंड और रुकेंगे फ्रेंड, इसकी रोशनी थोड़ी सी और तेज होगी, तो एक दो सेकंड हम रुक जाते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हो फ्रेंड कि इसकी रोशनी थोड़ी सी और तेज हो गई है फ्रेंड। और आप मीटर की स्क्रीन पे देख सकते हो फ्रेंड कि ये जो एक SMD है टोटल कितने वोल्ट ले रही है, 19.46 के आसपास यहाँ पे शो कर रही है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि बिल्कुल छोटी सी ये SMD है और 19.4 के आसपास यहाँ पे हमें डिस्प्ले में वोल्टेज शो कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड आपको आइडिया लग गया होगा कि ये जो छोटी सी हमारी SMD है जो कि देखने में बिल्कुल छोटी सी लगती है, कितने ज़्यादा वोल्टेज पे काम करती हैं। तो ये वाली जो SMD है 19.4 वोल्ट ले रही है। इस टाइप की जो हमारी 10 LED डोब लाइट आती है उसकी SMD बहुत ही ज़्यादा वोल्ट लेती है। इसी तरीके से फ्रेंड ये देखिए फ्रेंड मेरे पास एक पैनल और है और ये शायद मेरे पास AC DC bulb का पैनल है। चलिए इसकी SMD को भी हम टेस्ट कर लेते हैं कि भाई ये कितने वोल्ट पे काम करती है। तो इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए ये पूरा ही पैनल एक साथ जलने लगा है और ये पूरा पैनल कितने वोल्टेज पे काम कर रहा है, 3.0 वोल्टेज पे। तो इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड कि इस पैनल के अंदर जितनी भी SMD लगी है वो सारी की सारी 3 वोल्टेज की लगी हैं और इसके अंदर सारी SMD एक साथ इसलिए जल रही है फ्रेंड क्योंकि ये सारी SMD हमारी पैरेलल के अंदर जुड़ी हुई है। इसी तरीके से एक दो पैनल की और मैं आपको चेक करा दूं, जैसे कि ये देखिए मेरे पास 9 वोल्टेज का पैनल है। चलिए इसकी भी SMD को हम टेस्ट कर लेते हैं। इसी तरीके से हम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये SMD नहीं जली, प्रोब को हम बदल लेते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं तो इस तरीके से देखिए प्रोब को बदलने के बाद ये जो SMD है ये हमारे 9 वोल्ट पे काम कर रही है। इसका मतलब इसके अंदर भी हमारी जो SMD है वो 9 वोल्टेज की लगी हुई है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप सुपर LED tester की मदद से यहाँ पे एक एक SMD को टेस्ट कर सकते हो। अगर आपका पूरा पैनल ओके है तो आप पूरे पैनल की वोल्टेज को भी चेक कर सकते हो। जैसे कि मेरे पास ये देखिए 7 वाट का ये पैनल है। तो यहाँ पे इस पैनल को अगर हम पूरा जलाना चाहते हैं तो इस तरीके से प्लस माइनस पे हम इसको रखेंगे तो यहाँ पे पूरे LED पैनल की वोल्टेज हमें पता चल जाएगी। अभी एक दो सेकंड हम रुकेंगे, इसकी वोल्टेज थोड़ी सी और बढ़ेगी। तो यहाँ पे वोल्टेज बढ़ने तो थोड़ा सा। तो इस तरीके से आप देख सकते हो फ्रेंड कि इसकी वोल्टेज थोड़ी सी और बढ़ गई है। तो यहाँ पे इसकी टोटल वोल्टेज कितनी दिखा रहा है, यहाँ पे 58.6 के आसपास दिखा रहा है, ठीक है। तो ये 7 वाट का पैनल कितने वोल्ट ले रहा है, 58.6 वोल्ट। तो इस तरीके से यहाँ पे आप पूरे पैनल की भी वोल्टेज चेक कर सकते हो। बस ये आपको ध्यान रखना है कि अगर आपका पैनल पूरा ओके है तो आप पूरे पैनल को और एक एक SMD को भी चेक कर सकते हो। जैसे कि इसके अंदर मैं चेक करके आपको दिखा दूँ।
यहाँ पे देखिए एक एक SMD को चेक कर सकते हो। अगर आपके पैनल की एक भी SMD खराब हो गई है तो यहाँ पे सिर्फ आप एक एक SMD को चेक कर सकते हो, पूरे पैनल को नहीं चेक कर सकते। उसका कारण ये है क्योंकि इसके अंदर सारी एलईडी हमारे सीरीज में जुड़ी होती हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड आप सुपर led tester का यूज करके इसके वोल्टेज का पता लगा सकते हो। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने वाट के बारे में तो कोई बात करी नहीं, तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा फ्रेंड कि वोल्ट और वाट के अंदर कोई फर्क ज़्यादा नहीं होता, आप बड़े आराम से उसे कन्वर्ट कर सकते हो। तो एक बार आप वोल्ट के बारे में जान लो। तो ये हमने सीख लिया। अब चलिए इस चीज़ को हटा के अब मैं आपको बताऊंगा कि आप आंखों से ही देख के कैसे पता लगा सकते हो कि ये SMD हमारे कितने वोल्टेज की है। तो यहाँ पे फ्रेंड मैंने बाकी चीज़ों को हटा दिया है। अब चलिए दूसरे तरीके से पता लगाते हैं कि ये जो हमारी SMD पैनल है ये कितने वोल्ट या फिर कितने वाट की है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ उस तरीके से ये जो हमारे led bulb की एमसीपीसीबी पैनल होती है इसके अंदर ये तरीका 100% काम करता है, लेकिन जो इस टाइप की हमारी डोब लाइट आती है इसके अंदर कुछ क्लियर नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारा इस टाइप का एमसीपीसी पैनल है इसके अंदर देखिए किस तरीके से हम पता लगाएंगे कितने वोल्टेज की SMD है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो इस टाइप की हमारी SMD होती है ना, इसको अगर हम ध्यान से देखें, यहाँ पे देखिए मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूंगा, जब आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर आपको हल्की हल्की तीन लाइनिंग दिखाई दे रही होगी। देखिए यहाँ पे हल्की हल्की तीन लाइनिंग दिखाई दे रही है, इस SMD के अंदर हमें हल्की हल्की तीन लाइनिंग दिखाई दे रही है। हो सकता है कि आपको इस वीडियो के अंदर अच्छे तरीके से नजर ना आ रहा हो, लेकिन जब आप खुद से इस चीज को देखोगे तो आपको जरूर नजर में आएगा। तो इस SMD के अंदर क्या है, हमारी तीन लाइनिंग है। तो ये जो तीन लाइनिंग है ये क्या होते हैं फ्रेंड, ये होते हैं हमारे सेमी कनेक्टर। तो यहाँ पे ये जो एक सेमी कनेक्टर होता है ये हमारा होता है थ्री वोल्टेज का, ठीक है। तो यहाँ पे जो तीन सेमी कनेक्टर है तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो तीनों सेमी कनेक्टर होते हैं ये हमारे सीरीज में जुड़े होते हैं। तो जब हम तीन को तीन से गुना कर देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, नौ वोल्ट। तो इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड कि ये जो एक SMD है ये हमारी नाइन वोल्टेज की है। इसी तरीके से देखिए एक पैनल और मैं आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पे देखिए इस पैनल को अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड इस SMD के अंदर आपको हल्का सा एक पॉइंट दिखाई दे रहा है, इसके अंदर भी हमारा एक ही पॉइंट है। तो इस तरीके से सभी SMD के अंदर हमारा एक ही पॉइंट दे रखा है। तो ये जो एक पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है ये होता है हमारा सेमी कनेक्टर। तो एक सेमी कनेक्टर कितने वोल्टेज का होता है हमारा, थ्री वोल्टेज का। तो इसके अंदर हमारा एक ही सेमी कनेक्टर है, तो इसका मतलब ये जो हमारी SMD है ये थ्री वोल्टेज की है। तो इस तरीके से आप कैलकुलेशन कर सकते हो फ्रेंड्स, सेमी कनेक्टर को देख के ही आपको पता चल जाएगा कि वो SMD हमारी कितने वोल्टेज की है। अब चलिए मैं आपको थोड़ा सा ना डायग्राम के थ्रू वोल्टेज और वाट का भी बता दूं कि किस तरीके से आप पता लगाओगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ सके। तो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे मैं देखिए कुछ SMD बना लेता हूँ। जैसे कि ये देखिए एक SMD मैं बना लेता हूँ।
इस तरीके से मैंने एक SMD को बना लिया। इसी तरीके से मैं एक SMD और बना लेता हूँ। ये देखिए एक SMD मैंने और बना ली, यहाँ पे एक SMD को और मैं बना लेता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मान लो हमारी SMD है ये। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जिस SMD के अंदर आपको एक सेमीकंडक्टर दिखाई दे, अब वो हो सकता है वो सेमीकंडक्टर कुछ SMD के अंदर तो इस तरीके से सीधा सीधा लगा होता है, कुछ SMD के अंदर हमारा इस तरीके से लगा होता है, देखिए इस तरीके से ऐसे लंबा लंबा लगा होता है। तो आपको इसके अंदर कंफ्यूज नहीं होना कि इसके अंदर ऐसे सेमीकंडक्टर लगा है फिर ऐसे लगा है। आपको कुल मिला के ये देखना है कि SMD के अंदर सेमीकंडक्टर लगे कितने हैं। तो इसके अंदर जी ऐसे लगा हो, जी ऐसे लगा हो, लगा तो एक ही है। तो यहाँ पे ये जो हमारी SMD होगी ये थ्री वोल्टेज की होगी, ठीक है। अब इसी तरीके से कुछ SMD के अंदर आपको इस तरीके से सेमीकंडक्टर दिखाई देंगे। देखिए किसी के अंदर आपको दो दिखाई देंगे और किसी किसी SMD के अंदर दो ही होंगे, लेकिन इस पोजीशन में लगे होंगे, देखिए ऐसे ऐसे लगे होंगे। तो यहाँ पे देखिए है तो दो ही सेमीकंडक्टर, अब बस डिजाइन इनका बदल गया है, लेकिन सेमीकंडक्टर तो इसके अंदर दो ही है। तो इसका मतलब ये जो हमारी SMD हुई ये हो गई सिक्स वोल्टेज की। अब यहाँ पे देखिए एक SMD ये है, तो इसके अंदर मान लेते हैं यहाँ पे देखिए तीन सेमीकंडक्टर लगे हुए हैं, तो कुछ के अंदर ऐसे आपको लगे मिलेंगे और कुछ एलईडी के अंदर हो सकता है आपको ऐसे मिले। देखिए ऐसे ऐसे दे रखे होते हैं किसी में, ठीक है, किसी किसी में ऐसे भी दे रखे होते हैं, मैंने देखे हुए हैं इस तरीके से, ये एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो इसके अंदर भी देखिए डिजाइन अलग अलग तरीके से दे रखे हैं, लेकिन टोटल हमारे जो सेमीकंडक्टर है वो तीन ही है। तो यहाँ पे ये जो SMD होगी हमारी नाइन वोल्टेज की होगी। इसी तरीके से कुछ SMD आपको ऐसे भी देखने को मिलेंगी। देखिए एक SMD मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर हमारे टोटल चार दे रखे होंगे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से चार सेमीकंडक्टर होंगे, तो ये हमारी बारह वोल्टेज की होगी। तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको इसका डिजाइन पे नहीं जाना कि किस तरीके से उसके अंदर सेमीकंडक्टर लगे हैं, कुल मिला के आपको उनके गिन लेने हैं कि उसके अंदर सेमीकंडक्टर लगे कितने हैं और उसी हिसाब से आपको उसको काउंट कर लेना है। तो ये आपको अच्छे से समझ में आ गया। अब बात करते हैं फ्रेंड कि ये हमें कैसे पता चलेगा कि भाई ये कितने वाट की SMD है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो हमारे तीन वोल्ट होते हैं, जैसे कि तीन वोल्ट होते हैं, तो तीन वोल्टेज में हमारा एक वाट बनता है, ठीक है, ये हमारा एक वाट हो गया। और वहीं अगर हम इसको सिक्स वोल्ट कर दें तो ये हमारा दो वाट हो गया। और वहीं अगर हम इसको नाइन वोल्ट कर दें तो ये कितना हो गया हमारा थ्री वाट। थ्री वोल्टेज में हमारा एक वाट होता है, सिक्स वोल्ट में हमारा दो वाट होता है, नाइन वोल्ट में हमारा तीन वाट होता है। इसी तरीके से बारह वोल्टेज में हमारा चार वाट बनेगा। तो इस तरीके से आपको काउंट कर लेना है, बिल्कुल आसान है, जो कि मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड मैंने आपको दोनों तरीके आपको बता दिए हैं कि किस तरीके से आप सुपर LED tester की मदद से भी पता लगा सकते हो और आंखों से देख के भी पता लगा सकते हो कि जो हमारी एलईडी है वो कितने वोल्टेज की है और कितने वाट की है। अगर आपकी एक SMD थ्री वोल्टेज की है तो समझ जाओ वो SMD हमारी एक वाट की है, ठीक है। अगर SMD सिक्स वोल्टेज की है तो वो हमारा दो वाट बन गया, अगर नाइन वोल्टेज की है तो वो हमारा तीन वाट बन गया। तो इस तरीके से आप काउंट कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पर नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।